हेलो दोस्तों, आज हम रीजनिंग में लेटेस्ट एग्जाम में पूछे गए figure Series के क्वेश्चन करेंगे। इससे पहले मैं आपको figure Series के क्वेश्चन करा चुका हूँ, वहाँ भी मैंने आपको बताया है कि आप इन क्वेश्चनों को किस तरीके से करते हैं। ये जो क्वेश्चन है आपका लेटेस्ट एग्जाम में पूछे गए हैं, अभी सिलेक्शन पोस्ट सिक्स से मैंने लिए हैं। उससे पहले मैंने आपको लेटेस्ट क्वेश्चन कराए भी हुए थे। आज हम फिर से ये क्वेश्चन को करेंगे। मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से इसमें आपको क्वेश्चन करने हैं। आप देखो कि अगर आप यहाँ से पहले फिगर से दूसरे फिगर में जाते तो आपको ये देखना है कि कोई एक एलिमेंट लेना है, उस एलिमेंट में किस तरीके से चेंजेस आ रहे हैं ये आपको देखना है। चेंजेस कैसे हो सकते हैं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम सकता है वो एलिमेंट, या आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम सकता है, या आपका एंगल चेंज हो सकता है, जैसे 90 हो सकता है, 45 हो सकता है। इस तरीके से आपको देखना है कि वो पैटर्न किस तरीके से आगे सीरीज में बढ़ रहा है। जैसे आप पहला क्वेश्चन देखते हैं, अगर आप इस एलिमेंट में देखोगे कि कौन सा एलिमेंट चेंज हो रहा है, आपको ऑप्शन एलिमिनेट करना इसमें बहुत ज़रूरी है, उससे आप आसानी से कर पाएंगे। अगर आप यहाँ पे देखो, पहले ऑप्शन में देखो, आप इससे देख सकते हो, ये आपका ये एलिमेंट जो है, ये फिगर जो है, ये आपको देखो किस तरीके से चेंज हो रहा है। नेक्स्ट में ये ऐसे हो जा रहा है, आप देख सकते हो। फिर आप देखोगे इस, इस तरीके से हो रहा है, फिर नेक्स्ट में ऐसे। तो अब कैसे आना चाहिए, इस तरीके से आना चाहिए, ठीक है। ऊपर को जो सर्किल है वो आपका टॉप में होना चाहिए। तो आप देखो दो ऑप्शन तो आपको ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हो, पहले खुद से जरूर क्वेश्चन करो। आप देखो ऊपर को होना चाहिए था आपका फाइनल, तो आप देखो ये आपका होगा नहीं, ठीक है। उसी तरीके से फोर्थ तो होगा नहीं। तो इसी तरीके से आपको एलिमिनेट करना है। उसके बाद देखो बाकी जो फिगर है उसमें कैसे चेंज हो रहा है। अगर आप सिर्फ एक फिगर देते हैं, अगर आप देखें ट्राइंगल को देखें तो ट्राइंगल कैसे जा रहा है आपका, यहाँ पर आ जा रहा है, ठीक है। आप देखो लेफ्ट बॉटम में आ जा रहा है, ठीक है। ट्रायंगल नेक्स्ट फिगर में जब यहाँ से यहाँ गया, देखो बीच वाला जो है वो आपका लेफ्ट बॉटम में आ रहा है। उसी प्रकार आप देखो ये सर्किल है, अब बीच में यहाँ से यहाँ गया तो ये देखो लेफ्ट बॉटम में आ गया, और यहाँ देखो फिर ये सी आ गया, यानी कि जो भी बीच में है वो लेफ्ट में बॉटम में आ रहा है। तो यानी कि ट्रायंगल आपका यहाँ पे आना चाहिए, इस तरीके से आप कह सकते हो। और एक ही ऑप्शन में आपको ऐसा नजर आएगा जो आपका थर्ड ऑप्शन है, ये राइट हो जाएगा। अब आप यहाँ पर कोई भी एलिमेंट ले सकते हो या सारे एलिमेंट एक साथ भी ले सकते हो। आप देखोगे कि इनमें कैसे चेंज हो रहा है। ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर आप इस तरीके से मानते हैं, ठीक है, ये आपका ट्रायंगल शेप में, तो ये आप देखो ट्रायंगल यहाँ है, ये सर्किल यहाँ है, सी यहाँ है। जब भी ये नेक्स्ट में जा रहा है तो आप देखो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक स्थान नीचे चले जा रहे हैं, यानी कि ट्रायंगल आपका यहाँ पे अगर ये नेक्स्ट में इस तरीके से गया है तो आप देखो ट्रायंगल यहाँ पहुँच गया, और जो यहाँ पे सी था ये आपका टॉप में पहुँच गया, और सर्किल जो है वो बीच में आ गया है। आप देखो ऐसा ही हुआ है दूसरे यहाँ से यहाँ जाने में। अब देखो यहाँ से यहाँ जाएगा तो फिर से एक इसे इस तरीके से आप देख सकते हो। समझाने के लिए मैं यहाँ पे आपको लिख रहा हूँ, वहाँ पे आपको इस तरीके से कुछ भी नहीं लिखना है, सीधे देखना है। अब देखो नेक्स्ट में क्या होगा, जो ये सर्किल है ये इस डायरेक्शन में ऐसे आप आपस में एक पोजीशन चेंज कर लेंगे, तो आपका यहाँ आ जाएगा सर्किल, और ये जो आपका ट्रायंगल है यहाँ ऊपर, और सी यहाँ पे आ जाएगा। अब इस फिगर में देखो लास्ट में क्या है, इस फिगर में आप देख सकते हो तो ये कैसे चेंज होगा, ट्रायंगल आपका यहाँ जाएगा, जो यहाँ है ये सी ऊपर होगा और सर्किल बीच में आएगा। तो आप देखो जो थर्ड ऑप्शन है उसमें सेम इसी तरीके से, और किस तरीके से जा रहे हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप जा रहे हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हो इस तरीके से हम जा रहे हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, पहले हम यहाँ गए, फिर यहाँ से यहाँ, फिर इस तरीके से गए, ठीक है। समझ में आ गया होगा, ठीक है। इससे आसान कुछ नहीं हो सकता यहाँ पे, ठीक है। और आसानी से आप इन क्वेश्चनों को कर भी लोगे। किसी क्वेश्चन में आपको दिक्कत आएगी तो आप प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि काफ़ी सारे मैंने सीजीएल में आपको पूछे गए सारे क्वेश्चन कराए हुए हैं, तो सीजीएल के क्वेश्चन देखो, इससे पहले figure Series के क्वेश्चन एक वीडियो और डालिए, जो भी लेटेस्ट क्वेश्चन है उन्हीं पे मैंने वीडियो बनाई है, पुराने क्वेश्चनों में नहीं बनाई है, तो ये भी आपके लेटेस्ट है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। फिर से मैं बता रहा हूँ, आप एलिमेंट को देखें वो किस तरीके से चेंजेस आ रहे हैं उस एलिमेंट में, ठीक है। हो सकता है एंगल में चेंज हो, क्लॉकवाइज डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज जा सकता है, ठीक है। कहीं पर मिरर इमेज भी बन सकती है, ठीक है, वाटर इमेज भी बन सकती है। इस तरीके से भी आपके कई सारे पैटर्न आते हैं, तो क्वेश्चन कराए हुए उन्हें भी जरूर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन में देखो क्या चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे, आप यहाँ से अगर इस फिगर से यहाँ जाते हो तो आपके बीच वाले स्टार को देखो, ठीक है। ये स्टार क्या आ रहा है, नेक्स्ट में कहाँ आ जा रहा है, बीच में आ जा रहा है, तो सॉरी यहाँ पे राइट बॉटम में आ जा रहा है, आप देख सकते हो नेक्स्ट में राइट बॉटम में आया। उसके बाद देखो बीच में क्या है आपका, ये स्क्वायर है और नेक्स्ट में ये राइट बॉटम में आ गया। इस तरीके से आप देख रहे होगे कैसे चेंजेस हो रहा है। अब देखो यहाँ जब पहले से यहाँ जा रहे हैं तो एक जो आपका एलिमेंट है वो च-, अ, बिल्कुल गायब हो जा रहा है। आप देख सकते हो ये जो आपका एरो है ये नेक्स्ट में नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो समझ में आया आपको क्या, जो भी आपका ये राइट बॉटम में आपका जो भी एलिमेंट है वो नेक्स्ट फिगर जाने में वो गायब हो जा रहा है। आप देखो यहाँ से ये स्टार था, यहाँ पे नेक्स्ट फिगर में यहाँ से यहाँ गए तो आपको नहीं दिखा। तो पहले वाले केस से जो एलिमेंट आपने देखा, आपने ये देखा जो भी बीच में है वो राइट आपका बॉटम में आ जा रहा है, इस तरीके से यहाँ आ जा रहा है। तो यानी कि यहाँ पे क्या आना चाहिए था, प्लस का निशान यहाँ आना चाहिए था, ठीक है। इस तरीके से आप बोल सकते हैं। तो पहला ऑप्शन एलिमिनेट, दूसरा एलिमिनेट और तीसरा फोर्थ भी एलिमिनेट, थर्ड इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपने देखा किस तरीके से हमने किया। बाकी और भी एलिमेंट चेक कर सकते हो आप, मैं ये नहीं कह रहा हूँ इसी एलिमेंट को आप देखो। और उसके बाद देखो ये एक एलिमेंट नीचे खिसकते जा रहा है। आप देखो यहाँ से अगर आप स्क्वायर को देखते हो तो ये स्क्वायर बीच में आ गया, यानी कि ये एक नीचे खिसक गया। फिर आप यहाँ से देखो ये प्लस एक नीचे खिसक गया और उसके बाद यहाँ पे ट्राइंगल नीचे खिसक जाएगा, ट्राइंगल यहाँ पे आ जाना चाहिए और यहाँ पे कोई भी रैंडम एलिमेंट ये पुट कर दे रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एलिमेंट तो आपके रिपीट नहीं होंगे, इस तरीके से होना चाहिए। यहाँ प्लस बीच में आपका ट्राइंगल और यहाँ आपका ये आपका सर्किल आ गया, तो ये यहाँ पे सर्किल आ जाएगा, ठीक है। अब हम ये नहीं कह सकते कि सर्किल ही क्यों लिया, ये आपको ऑप्शन से देखने से पता चलेगा कि किस तरीके से ऑप्शन आपको एलिमिनेट करने होंगे, ठीक है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। सभी को समझ में आया होगा किस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट में देखें, ठीक है, जैसा मैंने आपको बताया है कि आपको एक एलिमेंट को देखना है कि उसमें किस तरीके से चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है, उसे देखते हुए आप आगे उसे सॉल्व करें।
ठीक है, कई बार ऐसा भी होगा कि कोई एलिमेंट गायब हो जाएगा तो ये आपको दिखेगा, पैटर्न आप इस तरीके से देख सकते हैं। अब यहाँ पे आप देखोगे कि पहले से जब हम यहाँ से वहाँ गए, ठीक है, इस फिगर से यहाँ गए तो किस तरीके से गए, आप देखो जो ये वन है ना, ये आपका कहाँ पहुँच गया है, ये आपका राइट टॉप पे पहुँचा हुआ है, आप देख सकते हो। उसके बाद देखो वन यहाँ पहुँचा, बाकी जो भी इसमें और एलिमेंट है वो आपके कहीं उनकी पोजीशन में कोई चेंज नहीं हुआ, यानी कि सेम है, आप देख सकते हो बाकी सारे एलिमेंट सेम है। उसके बाद आप देखो जो ये आपका बॉक्स है, ये एलिमेंट यहाँ पहुँच गया है, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे नहीं आया। किस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, ये एक स्थान छोड़ के जा रहा है। आप ये मानो कि एक स्थान तो ये है, एक बीच में है और एक आपका ये है, इस तरीके से यहाँ पे एलिमेंट रखे हुए हैं। तो जब भी आप देखो पहले एक आपका यहाँ था तो ये वाला जो स्थान था इसे छोड़ के ये यहाँ पे गया है। उसके बाद देखो सेकंड में आप देखो, यानी कि एक को छोड़ रहे हैं, एक मतलब जो भी प्लेस है उसे वहाँ पे स्किप करके आगे बढ़ रहा है। आप यहाँ पे देखो ये जो बॉक्स है ये वाला प्लेस छोड़ के ये यहाँ नेक्स्ट में पहुँच गया, ठीक है। अब देखो बाकी सारे एलिमेंट सेम है, बाकी किसी में परिवर्तन नहीं हो रहा है। अब देखो यहाँ से देखो फिर नेक्स्ट में यहाँ से यहाँ गए तो क्या हुआ, जो ये एंड है ये बीच ये वाला प्लेस छोड़ के यहाँ पे पहुँचा हुआ है एंड, आप देख सकते हो, समझ में आ रहा होगा। इसी तरीके से मैं यहाँ पे अभी समझा सकता हूँ आपको। तो आप देखो फिर यहाँ से क्या हुआ, इस वाले फिगर में देखो यहाँ से अब कौन सा जाने चाहिए आगे, एस जाना चाहिए, तो एस या डॉलर आप इसे बोल सकते हो। ये एक प्लेस छोड़ के यहाँ पे चले जाएगा, आप देख सकते हो एस यहाँ पे गया हुआ है, बाकी सारे एलिमेंट आपके सेम है, ठीक है, समझ में आया। तो अब यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या है एट, ठीक है, इसमें जब यहाँ जाएगा तो एट जाएगा, तो एट कहाँ पे आएगा, ये वाला प्लेस को छोड़ देना है, एट आपका यहाँ पे आना चाहिए और बाकी सारे में चेंज नहीं होना चाहिए। तो यानी कि जो लास्ट आपका फिगर बनेगा वो आपका कैसे आ जाएगा, एट आपका यहाँ पे आना चाहिए और बाकी आपका सेम होना चाहिए। डॉलर यहाँ पे होगा, उससे ऊपर एंड होगा, फिर यहाँ पे आपका ये बॉक्स होगा, इस तरीके से बॉक्स है, फिर वन होगा और यहाँ पे आपका क्या होगा, सर्किल हो जाएगा। तो ये आपका फिगर बनना चाहिए। तो देखें कौन से फिगर में, अगर आप एट की पोजीशन को देखते हो तो ये तो सीधे एलिमिनेट हो गया। उसके बाद आपको पता है यहाँ पे सर्किल आ रहा है, तो आप देखो ये वाला ऑप्शन एलिमिनेट हो गया और यहाँ तो बिल्कुल ही अलग है, ये भी एलिमिनेट हुआ, बचा कौन सा, सेकेंड ऑप्शन जो आपको हूबहू दिखेगा, ठीक है। समझ में आया कैसे मैंने बताया, फिर से मैं आपको बताता हूँ, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे आपको ये फिगर बनाया है कि यहाँ पे आप इसे देखो, ठीक है, यहाँ पे हर प्लेस में यानी कि ये आपका बॉक्स है तो एक प्लेस आपका यहाँ है, एक प्लेस यहाँ है, एक प्लेस यहाँ है, इस तरीके से यहाँ पे प्लेस है, ठीक है, जिसमें एलिमेंट है। तो जब भी एक एलिमेंट आगे बढ़ रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप देख सकते हो, तो वो एक प्लेस को छोड़ के जा रहा है, यानी कि यहाँ पे मिडिल पे नहीं आ रहा है। जैसे एक गया, एक आपका यहाँ था तो ये नेक्स्ट में गया तो इस प्लेस को छोड़ के यहाँ पे गया हुआ है। तो हर बार एक एलिमेंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में नेक्स्ट में जाते रह रहा है एक प्लेस को छोड़ते हुए, और बाकी एलिमेंट में कोई चेंज नहीं आ रहा है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। तो इसका आंसर क्या है आपका, सेकेंड ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट में देखें, अब फिर से आप देखो इतने सारे एलिमेंट है, आपको क्या करना है, एक सीरीज की तरह है तो आपको सीरीज है, figure series है, तो सीरीज में कैसे पैटर्न आप देखते हो, इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हो कि कौन सा एलिमेंट में कैसे चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। अब आप देखो किस तरीके से आपने ये किया हुआ है, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे, आप देखो कि यहाँ से आप कोई भी एलिमेंट ले लो, माना मैंने ये ट्रायंगल को देखा तो मैंने देखा ट्रायंगल में कैसे चेंज हुआ, जो यहाँ पे पोजीशन, जो इस पोजीशन में ट्रायंगल था, ये जब यहाँ से यहाँ गया तो ये एक स्टेप ऊपर गया हुआ है, देखो एक स्टेप ऊपर गया हुआ है। फिर आप देखो यहाँ पे इसी राइट बॉटम की बात कर रहा हूँ, राइट बॉटम में यहाँ पे स्क्वायर है, तो आप देखो जब ये नेक्स्ट में गया तो ये टॉप पे चले जा रहा है, तो इसका मतलब जो भी यहाँ पे राइट बॉटम में है ये नेक्स्ट फिगर में जाने में टॉप में चले जा रहा है, तो यहाँ पे क्या आ जाना चाहिए था, ये बॉक्स इस तरीके से आ जाना चाहिए था, तो यानी कि ये आपका ऑप्शन होगा नहीं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे बॉक्स नहीं है, इस तरीके से सर्किल है, तो एक ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। बाकी आप दूसरा एलिमेंट देखो कि उसमें कैसे चेंजेस आ रहे हैं। अब आप देखो जो ये आपका स्टार है ना, ये स्टार है, ये आपका नेक्स्ट में कहाँ जा रहा है, यहाँ आ रहा है, देख सकते हो आप। तो इसका मतलब उसके बाद आप देखो ये जो पॉइंट है, ब्लैक पॉइंट है, ये नेक्स्ट में जब यहाँ से यहाँ गए तो आप देखो ये यहाँ आया, कैसे चेंजेस हुआ समझ में आ गया। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए था, ये आपका पेंटागन आना चाहिए था यहाँ पे इस कॉर्नर में, ठीक है। इस तरीके से इस कॉर्नर में क्या आना चाहिए था, पेंटागन। तो आप देख सकते हो कौन से ऑप्शन में, ठीक है, आपको दिखेगा सारे ऑप्शन में ये है। अब आपको वहाँ पे ध्यान भी क्या रखना है ना, आपको एलिमेंट वही देखना है जो आपके चेंजेस हो रहे हैं। अब आप यहाँ पे देखोगे सेकेंड ऑप्शन में देखो यहाँ पे पेंटागन है, यहाँ पर भी पेंटागन है, यहाँ पर भी पेंटागन है, तो आपको इस ऑप्शन को वहाँ पे नहीं देखना है। तो इसी क-, मतलब ये एलिमेंट को आपको वहाँ पे नहीं देखना है, वही एलिमेंट देखना है जिसमें चेंजेस हो रहा है। अब आप कह सकते हो कि यहाँ पे इस एलिमेंट को देखो, ये एलिमेंट देखो तीनों ऑप्शन में अलग-अलग है, तो आप इस एलिमेंट को देखो कि ये कैसे आया यहाँ पे, ठीक है, ये एलिमेंट यहाँ पे कैसे आ रहा है आप ये देखो। अब देखो यहाँ पे ट्राइंगल ये कैसा है, ये बॉक्स कैसा है, देखो यहाँ पे ये बॉक्स जो था ये था, ये था बॉक्स स्क्वायर, ये यहाँ पहुँच गया है। उसके बाद देखो ये एलिमेंट कैसा है, यहाँ पे ये था, ठीक है, ये आपका यहाँ पहुँचा है, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या आना चाहिए था, ये वाला फिगर आना चाहिए था, ठीक है, जिसमें छः साइड्स हैं, तो इस तरीके से यहाँ पे छः साइड्स वाला आना चाहिए था, आप देख सकते हो। तो ये आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, जिसमें छः साइड है, सेकेंड ऑप्शन। बस समझ में आया कैसे मैंने बताया। देखो मैं फिर से आपको बता देता हूँ, अगर आपको कोई आपके अपने तरीके हैं जैसे आपने सीखा हुआ है, क्योंकि अभी तक तो सभी ने कहीं ना कहीं से ये सीखा ही होगा पहले से, तो आप अपने तरीके से करें, ठीक है। आप उसमें एफिशिएंट है तो उससे करें, ज़रूरी नहीं है कि आप अलग-अलग तरीके सीखें, ठीक है। आप जिसमें एफिशिएंट है उससे करें। बाकी आप देख सकते हो जैसे मैंने बताया हुआ है, और काफ़ी सारे लेटेस्ट के क्वेश्चन मैंने कराए हुए भी हैं, आप देख भी सकते हो कि उसमें कैसे चेंजेस हो रहे हैं। आपको ऐसे ही देखना है कि आपका कौन से एलिमेंट में किस तरीके से चेंज हो रहा है। मैंने आपको बताया कैसे आपको चेंजेस देखने हैं, आपको देखना है वो एलिमेंट आपका कैसे नेक्स्ट फिगर में जा रहा है, कहाँ से कहाँ जा रहा है, और क्या तो एंगल में जा रहा होगा या आपका डायरेक्शन उसकी घूम रही होगी एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज, या आप ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं। और ऑप्शन में भी आपको वो एलिमेंट देखना है जिसमें चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। जैसे आपने देखा, अगर आप इस एलिमेंट को देखते तो आप देखो सब में सेम है, तो इसको देखने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इसमें हमें लॉजिक ढूंढेंगे भी तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो आप उसी एलिमेंट को चेक करें जिसमें आपके चेंजेज आ रहे हैं। जैसे आपने देखा कि यहाँ पे इन तीनों ऑप्शन में ये वाला एलिमेंट बिल्कुल सब में अलग था, तो आपने यही एलिमेंट देखा कि ये एलिमेंट आ कैसे रहा है, इस पोजीशन में कौन सा एलिमेंट आ रहा है। तो हमने यहाँ पे देखा, इसमें रफ कर लेता हूँ, नहीं तो आप पीछे करके भी देख सकते हैं जिसे देखना हो। हमने देखा कि ये एलिमेंट जो था ये आपका यहाँ पहुँच रहा था। तो इसी तरीके से आप देखो नेक्स्ट फिगर में यहाँ से ये एलिमेंट आपका राइट कॉर्नर में गया है, ठीक है, बॉटम में, तो यहाँ पे ये एलिमेंट जाना चाहिए था, ठीक है। समझ में आ गया किस तरीके से करना। और भी आप एलिमेंट देख सकते हो कि उसमें कैसे आपका चेंजेज आ रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। इस क्वेश्चन को देखो आप किस तरीके से करेंगे। यहाँ पे आपको एक एलिमेंट दिख रहा होगा जो बीच में है। आप देखो पहले इस तरीके से था, ठीक है, आपका ये था, फिर आप देखो यहाँ पे ऐसे पहुँच गया, यानी कि आप कह सकते हो कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है और 90 डिग्री घूम रहा है। फिर आप देखो इस तरीके से हो गया, फिर आप देखो नीचे हो गया, तो अब यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमना चाहिए और 90 डिग्री का एंगल है तो आपका ऐसे होना चाहिए था। तो आप देखो इस तरीके से आपका ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये एलिमिनेट, दो ऑप्शन बचे, ठीक है। तो आपने देखा कि आपके दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। अब देखो इन दो ऑप्शन में चेंजेस कहाँ पे आ रहे हैं। अब आप ये देखो यहाँ आपका ट्रायंगल है और यहाँ पे आपका स्क्वायर है। तो अब देखो इसमें कैसे चेंजेस आ रहे हैं। आप देख सकते हो जब हम ये ट्रायंगल, ये आपका ये वाला फिगर कैसे आया है, तो ये देखो ये जो आपका आया हुआ है ये यहाँ से उठ के आया हुआ है, यानी कि जो आपका लेफ्ट टॉप पे है कॉर्नर में और नेक्स्ट में कहाँ पहुँच जा रहा है, राइट बॉटम में पहुँच जा रहा है। समझ में आया? अब उसके बाद आप देखो, ठीक है, समझ में आया, या आप सीधे सीधे ये आपको समझाने के लिए मैं बोल रहा हूँ, लेकिन आप सीधे बोलूँ तो ये आप देखो ये एलिमेंट उठ के यहाँ पहुँच गया नेक्स्ट फिगर में। फिर उसके बाद देखो ये आपका जो भी यहाँ पे लेफ्ट में कॉर्न टॉप में है एलिमेंट, वो नेक्स्ट में यहाँ से उठ के यहाँ पहुँच गया। फिर आप यहाँ से कह सकते हो इस एलिमेंट को देखो ये नेक्स्ट में यहाँ से यहाँ पहुँच गया, ठीक है, समझ में आ रहा होगा किस तरीके से मैं बता रहा हूँ, आप देख सकते हो, ठीक है, आपको एरो से दिखा भी रहा हूँ। तो यहाँ पे ये एलिमेंट यहाँ से उठ के यहाँ पहुँच जाना चाहिए, तो आप कह सकते हो कि यहाँ पे बॉक्स आएगा और इन दो ऑप्शन में कौन से ऑप्शन में बॉक्स है, फोर्थ ऑप्शन में ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया। अब किसी ने ये बॉक्स नहीं देखा तो ट्रायंगल को देख ले कि ये वाले एलिमेंट को देख ले कि वो किस तरीके से आ रहा है, ठीक है, इसे मैं रफ कर लेता हूँ। आप देखो ये एलिमेंट टॉप में कैसे आ रहा है, ठीक है, तो टॉप में आप देखोगे ये है आपका, तो ये देखो यहाँ था, यहाँ से टॉप में पहुँचा इस तरीके से। फिर उसके बाद देखो ये वाला एलिमेंट है, यहाँ से ये टॉप में पहुँच गया और उसके बाद ये एलिमेंट यहाँ से टॉप में यहाँ पहुँच गया, तो इसका मतलब यहाँ से ये टॉप में ट्रायंगल यहाँ पे इस तरीके से ट्रायंगल आना चाहिए था। तो आप देख सकते हो ट्रायंगल भी आपका फोर्थ ऑप्शन में ही है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा, आसान है, आसानी से आपको समझ में भी आ रहा होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे किस तरीके से किया गया है। अगर आप देखोगे पहले फिगर से हम यहाँ जा रहे हैं, ठीक है, तो आप देख सकते हो अगर हम यहाँ से यहाँ जा रहे हैं तो किस तरीके का फिगर आपको नज़र आ रहा है। तो आप ये बोल सकते हैं कि ये आपका यहाँ पे मिरर इमेज है, ये मिरर हमने लगा दिया तो ये आपको मिरर इमेज नज़र आ रही होगी। अब देखो यहाँ से यहाँ गए, आप देखो यहाँ पे यहाँ क्या है, ठीक है, किस तरीके से चेंजेज है। यहाँ पे वाटर इमेज है, आप यहाँ पे मिरर लगा दो तो ये वाटर इमेज दिख रही है आपको, ठीक है, सभी को दिख रही होगी। उसके बाद फिर से यहाँ से यहाँ गए तो फिर यहाँ पे मिरर लगा दिया तो ये आपको मिरर इमेज दिखेगी, ठीक है। फिर आप देखो इसके बाद क्या होना चाहिए, वाटर इमेज बननी चाहिए, तो यानी कि यहाँ मिरर लगाना हुआ है। तो अब जब यहाँ मिरर लगाएंगे तो आपको पता है कि मिरर वाटर इमेज में क्या होता है, टॉप वाला बॉटम में पहुंच जाता है, बॉटम वाला टॉप में, ठीक है। और लेफ्ट आपका मिरर इमेज में क्या होता है, लेफ्ट वाला राइट में, राइट वाला लेफ्ट में, ठीक है, ये आप सभी को पता होगा। अब देखो यहाँ से जब इसकी मिरर इमेज बनेगी तो आपको पता है कि ये वाला हिस्सा जो है ये बॉटम में है तो ये टॉप में हो जाना चाहिए। तो आप देखो टॉप में आपको पहले ऑप्शन में नजर आएगा, इसमें आपको नज़र नहीं है, इसमें नहीं है, तो आपका क्या पहला और थर्ड ऑप्शन में से एक हो सकता है। उसके बाद आप देखो जब ये आपका वाटर इमेज बन रही है तो ये जो आपका एरो है ये एरो इसी स्थान पर रहना चाहिए, इसकी प्लेस में कोई चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है, राइट लेफ्ट नहीं होगा क्योंकि आपका वाटर इमेज बन रही है, तो यानी कि ये एरो है बस इसकी डायरेक्शन ऐसे नीचे को हो जाएगी और इसी स्थान पर रहेगा। जबकि आप देखो थर्ड ऑप्शन में यहाँ पहुंच जा रहा है तो ये इसका आंसर होगा नहीं, तो आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन होगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पे ये चीज़ है, आपको फिगर बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको देखना है किस तरीके से उसमें चेंजेस आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन को देखो यहाँ पे कैसे चेंजेस आए हुए हैं, ठीक है, खुद से एक बार ज़रूर ट्राई करें, जैसे कि मैंने अभी आपको बता दिया है, आप देख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे आपको बीच वाले एलिमेंट को देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बीच में सब में एक सेम एलिमेंट है, ठीक है। तो आप दूसरा एलिमेंट देखें कि आप एलिमिनेट इसे कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पे अगर आप देखते हो कि ये एलिमेंट कैसे आ रहा है, आप देखो यहाँ पे जो आपका राइट बॉटम में है ये एलिमेंट देखो, इस एलिमेंट को देखो ये नेक्स्ट में कहाँ चले गया, यहाँ से नीचे चले गया, यानी कि एक स्थान नीचे जा रहा है आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। उसके बाद आप इस ट्रायंगल को देखो, ये ट्रायंगल एक स्थान नीचे चले गया क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और यहाँ पे फिर उसके बाद देखो ये आपका ट्रायंगल यहाँ से गया, फिर इस प्लस वाले निशान को देखो ये नीचे चले गया, तो इसका मतलब ये आपका नीचे जाना चाहिए था, यहाँ पे इस तरीके का एट बनना चाहिए था, ठीक है, ये फिगर बनना चाहिए था। तो आप देखो कौन से ऑप्शन में, इसमें नहीं है ये एलिमिनेट, इसमें नहीं है ये एलिमिनेट। अब इन दो ऑप्शन में देखो आप कौन सा एलिमेंट को देखोगे जिसमें चेंज आ रहा है। आप ये देख सकते हो राइट जो टॉप में है इस एलिमेंट को देखो, इसमें चेंज हो रहा है। अब ये एलिमेंट कैसे आ रहा है आपको ये देखना है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ से देखोगे तो यहाँ आपका कोई इस फिगर में ट्रायंगल नहीं है, यहाँ पे ट्रायंगल आ गया, ठीक है। और यहाँ देखो इस फिगर में प्लस नहीं है, यहाँ प्लस आ गया है। और इस फिगर में यहाँ देखो ये एट वाला नया है, यानी कि जो भी टॉप में आ रहा है ना वो अलग एलिमेंट आ रहा है, ठीक है। जो रिपीटेड एलिमेंट यहाँ जो एलिमेंट है वो नहीं आना चाहिए था, ठीक है, आप ये कह सकते हो। अब देखो यहाँ आपका ऑलरेडी थर्ड ऑप्शन में देखो, सेकंड और फोर्थ तो हमने एलिमिनेट कर दिए, थर्ड ऑप्शन में देखोगे ये प्लस है, जबकि यहाँ ऑलरेडी प्लस है। तो मैंने आपको बताया जो भी आपका राइट टॉप में एलिमेंट आ रहा है वो बिल्कुल नया आ रहा है। आप देख सकते हो, हर फिगर में देख सकते हो। ये देखो ट्रायंगल, इससे पहले वाले फिगर में कहीं ट्रायंगल था नहीं था, ट्रायंगल आ गया। उसके बाद आप देखो ये प्लस वाला निशान यहाँ था नहीं था, प्लस आ गया। फिर आप देख सकते हो प्लस वाला निश-, आप ये देख सकते हो ये जो एट बना हुआ है इस तरीके का, ये आपका इससे पहले वाले फिगर में था नहीं था, तो इसका मतलब यहाँ पे प्लस ये फिगर नहीं आना चाहिए था, ठीक है। आप देखो थर्ड ऑप्शन में यहाँ पे प्लस है तो ये नहीं आना चाहिए था, तो इसका मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एलिमेंट नया है, ठीक है। फिर भी आप इस एलिमेंट को नहीं देखते तो आप दूसरा एलिमेंट देख लीजिए। आप देखो बाकी यहाँ इसमें आपका फर्स्ट और थर्ड में आपका और क्या चेंजेज है, आप इस फिगर को नहीं देखोगे क्योंकि ये आपका सेम फिगर है, ठीक है। तो आप इस वाले को देखो जो आपका कौन सा है, बॉटम में है। अब बॉटम में कैसे आ रहा है आप ये देखो, ठीक है। आप देखो बॉटम में कैसे ये फिगर आ रहा है, तो आप यहाँ पे देखो ये जो आपका ये खिसक रहा है यहाँ पे, ठीक है। आप देख सकते हो ये आपका जो भी यहाँ पे फिगर है ये एक स्थान आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा है। आप देख सकते हो नेक्स्ट में यहाँ से यहाँ गए तो ये फिगर गया, ठीक है। फिर उसके बाद आप देखो ट्राइंगल आपका यहाँ से यहाँ गए तो ट्राइंगल आपका एक स्थान यहाँ गया, तो इसका मतलब ये प्लस वाला यहाँ पे होना चाहिए था, तो आपको पहले ऑप्शन में ही दिखेगा, ठीक है। ये देखने की ज़रूरत नहीं है, अगर कोई दूसरा एलिमेंट देखना चाह रहा है तो उसके लिए मैंने बताया, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें इतना करने की ज़रूरत नहीं है, आपको समझाने के लिए मैंने किया हुआ है। वहाँ पे आपको ऐसे ही देखना है कि एलिमेंट में चेंजेस कैसे हो रहे हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है, फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखें इसे कैसे करेंगे, कैसे चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। आप देख सकते हो ये वाला एलिमेंट, बीच वाले एलिमेंट को देख लो या तो आप, या आप इसे ही देख लो, ये आपका कैसे जा रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक स्थान आगे जा रहा है। आप देख सकते हो ये वाला एलिमेंट यहाँ से जब नेक्स्ट में गया तो एक स्थान आगे गया, फिर इस एलिमेंट को एक स्थान आगे, फिर ये एक स्थान आगे गया है नेक्स्ट में, और यहाँ पे आपका ये जाना चाहिए था, यानी कि ये आपका ऐसे आना चाहिए था, ये वाला बॉक्स आना चाहिए, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, ये आपका एलिमिनेट हो जाएगा। दो ऑप्शन है। उसके बाद आप और देख सकते हो और कैसे चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है। अब देखो जब यहाँ से एक एलिमेंट तो आपने देख लिया, एक एलिमेंट में इस तरीके से चेंज हो रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये आगे जा रहा है, ठीक है। उसके बाद देखो और क्या चेंजेस हैं। अब इन दोनों ऑप्शन में देखो क्या चेंजेस हैं, जिसमें चेंजेस हैं वही वाला एलिमेंट आपको देखना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये वाला एलिमेंट देख लो जो आपका बॉटम में है, ठीक है, राइट बॉटम में है। तो राइट बॉटम में कौ-, कौन सा एलिमेंट आ रहा है आपको ये देखना है। तो राइट बॉटम में देखो ये जब यहाँ से यहाँ गए तो ये एलिमेंट आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ गया हुआ है। उसके बाद ये देखो यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यहाँ गया है, और इसे भी देख सकते हो आप। तो इसका मतलब ये एलिमेंट यहाँ पे होना चाहिए था एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक स्थान आगे, तो यहाँ पे आपका सर्किल आना चाहिए था। तो आपका कौन सा ऑप्शन हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया, ठीक है, समझ में आ गया। तो इसी तरीके से आपको ये क्वेश्चन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
तो इसका राइट आंसर क्या है आपका? थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसमें किस तरीके से चेंजेस हुआ है। अगर आप इस एलिमेंट को देखते हो तो ना यहाँ पे आप देखोगे ये एलिमेंट आप देखोगे तो सब में सेम है, तो इसे आपको नहीं देखना है कैसे आ रहा है। आप ये देख सकते हो जो टॉप में ये एल शेप एलिमेंट है इसे देखो, आप देखोगे हर फिगर में जो भी ये एलिमेंट है यहाँ पे आ रहा है ना, ये लेफ्ट साइड में ही है। आप देखो यहाँ एक था, फिर दो में दो है तो यहाँ तीन होनी चाहिए थे, लेकिन लेफ्ट साइड में होना चाहिए था। तो आपका ये ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गया क्योंकि लेफ्ट साइड में नहीं है। और चीज़ देखो और क्या डिफरेंस आ रहा है इसमें। अब देखो पहले ये था, इस तरीके से था, नेक्स्ट में आपका जो ये ऐसे बन गया, तो आप देखो ये आपका क्या है, ये आपका मिरर इमेज है आप कह सकते हो। उसके बाद देखो जब नेक्स्ट में ये गया, ये एलिमेंट तो इसी डायरेक्शन में था, जैसे ये है इसी डायरेक्शन में है। और उसके बाद नेक्स्ट में देखो ये एलिमेंट कैसे हो गया, ऐसे हो गया। आप देख सकते हो ये क्या है, ये आपकी मिरर इमेज है ना, आप देख सकते हो। अगर इसकी वाटर इमेज है, अगर आप देखो यहाँ पे आएगा तो इसकी वाटर इमेज बनाओगे तो इस तरीके से बनाओगे तो ये वाटर इमेज है। उसके बाद नेक्स्ट में देखो ये इसी डायरेक्शन में है, और अब यहाँ पे क्या आना चाहिए था, अब फिर से मिरर इमेज आनी चाहिए थी। तो मिरर इमेज बनाओगे क्योंकि शुरुआत पहले मिरर इमेज से हुई, फिर वाटर इमेज, फिर मिरर इमेज बनेगी। तो आप देख सकते हो इस तरीके से है। तो ये आपका कैसे बनेगा, इस तरीके से बन जाएगा। कौन से ऑप्शन में है, फोर्थ ऑप्शन में, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। और भी एलिमेंट आप देख सकते हो और कैसे चेंजेस हो रहे हैं। ठीक है, तो एक तो आपने ये देख लिया यहाँ पे ऐसे चेंज हो रहा है। फिर आप इस एलिमेंट को देखोगे तो आप देखो हर फिगर में देखोगे ना, जो भी आपका लेफ्ट बॉटम में एलिमेंट आ रहा है ना, आप देखो वो आपका नया एलिमेंट है। ठीक है, हर बार नया एलिमेंट है, यानी कि पुराना कोई इनमें से जो यहाँ एलिमेंट यूज हुआ है वो नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब आपका सेकेंड ऑप्शन तो नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे स्टार है, स्टार एलिमेंट यूज हो चुका है। तो यहाँ पे अलग एलिमेंट आएगा, तो फर्स्ट और फोर्थ में से एक होगा। फिर आप इसमें भी डिसाइड नहीं कर सकते, इसलिए आपको ये, ये देखना पड़ेगा जो टॉप में है ये एल शेप, इसमें कैसे परिवर्तन हो रहा है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, रफ कर लेता हूँ। पहले भी आप क्वेश्चन को पॉज करके कर सकते हैं, ठीक है, फिर भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें यहाँ पे कैसे चेंजेस हुआ है। पहले तो आप कहोगे एरो देखोगे, एरो आपका देखो पहले इस तरीके से था, फिर आपका ये गया 90 डिग्री चेंज हुआ, एक स्टेप आगे चले गया क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। फिर उसके बाद 90 डिग्री चेंज हुआ, इस तरीके से आ गया क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अब कैसे आना चाहिए था, अब इसको यहाँ पहुँच जाना चाहिए, इस तरीके से होना चाहिए। ठीक है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 90 डिग्री, तो आपका पहला नहीं होगा, सेकंड नहीं होगा, थर्ड और फोर्थ में होगा। अब देखो इसमें कैसे चेंजेस है, आप देखो इसमें जो ये ब्लैक पोर्शन है ना, ये दोनों में सेम है, तो इसे आपको नहीं देखना है। आप देखो ब्लैक पोर्शन के बाद यहाँ क्या है, ब्लैक पोर्शन के बाद अगर आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाते हो तो इस तरीके का बॉक्स आना चाहिए। तो आप देखो यहाँ पे इसके बाद इस तरीके का बॉक्स है, जो सर्किल है ये बॉक्स के बाद आ रहा है। तो आप यहाँ पे देखो इसके बाद ये बॉक्स है, तो यहाँ इन दोनों ऑप्शन में देखो इस ब्लैक पोर्शन के बाद क्या आना चाहिए था, यहाँ पे बॉक्स आना चाहिए था, जबकि सर्किल आया हुआ है, तो सर्किल नहीं होगा, तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, इसकी सीक्वेंस आप देख सकते हो कैसे है, पहले आपका ब्लैक है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, फिर उसके बाद ये बॉक्स है, फिर सर्किल है। ठीक है, जबकि यहाँ पे आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस तरीके से यहाँ पर सर्किल आ गया, तो ये भी आपका होगा नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। बाकी आप एंगल भी देख सकते हो कितना एंगल उसमें चेंजेस हो रहा है और किस तरीके से वो आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर आपके मैंने जो भी आपके लेटेस्ट क्वेश्चन थे या आपके अभी सिलेक्शन पोस्ट में पूछे गए थे वो मैंने करा दिए हैं। बाकी figure Series के मैंने और भी सारे क्वेश्चन कराए हुए हैं, काफ़ी सारे सीजीएल में पूछे हुए कराए हुए हैं। अगर आपको देखना है, सीजीएल के ही क्वेश्चन देखने हैं तो उसके भी मैंने क्वेश्चन कराए हैं, प्लेलिस्ट बनाई है तो आप वहाँ से देख सकते हैं। बाकी ये क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं, आपको कैसे आगे बढ़ना है मैंने आपको बता दिया कि फिर से बता दूं, आप देख सकते हो एंगल में देख सकते हो, कोई एक एलिमेंट को देखो कि वो किस तरीके से चेंज हो रहा है। ऑप्शन एलिमिनेट करना आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन आप एलिमिनेट करें और आसानी से ये क्वेश्चन आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। बाकी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you.